हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बीएसपी सुप्रीमो ने EVM को लेकर बड़ा हमला बोला। EVM को लेकर बहुत बड़ा ऐलान किया गया है। बसपा सुप्रीमो ने EVM को लेकर क्या कहा है वो तो मैं आपको बताऊंगा बताऊंगा, लेकिन दोस्तों इस समय की मैं आपको सबसे बड़ी खबर देना चाहता हूं। दिल्ली में आज EVM के खिलाफ बड़ा आंदोलन किया गया, एक बहुत बड़ा आंदोलन किया गया और गैर राजनीतिक संगठनों द्वारा यह आंदोलन किया गया। और ऐसा नहीं है कि यह आंदोलन पहली बार किया गया है, इससे पहले भी कई बार EVM को लेकर आंदोलन किए गए। आज जो तस्वीरें आई है, सबसे पहले आप उन तस्वीरों को देखिए। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं दिल्ली की तस्वीरें हैं। EVM के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करते हुए EVM हटाने का नारा दिया जा रहा था, लेकिन अब लगता है कि आप EVM के खिलाफ विरोध नहीं कर सकते, प्रदर्शन नहीं कर सकते। क्या कहीं ना कहीं अब जो अभिव्यक्ति की आज़ादी है उसे कुचलने की कोशिश की जा रही है। देश के बड़े-बड़े वकील इस आंदोलन में शामिल थे, लेकिन हुआ क्या? तस्वीरें खुद ब खुद गवाही दे रही हैं। वकीलों को डिटेन कर लिया गया, वकीलों को हिरासत में ले लिया गया। पटियाला हाउस कोर्ट के पास दिल्ली में यह आंदोलन किया जा रहा था, लेकिन इन्हें डिटेन कर लिया गया। बड़ा सवाल, जब पुलिस वकीलों को आंदोलन नहीं करने दे रही है तो क्या जनता अब कुछ करेगी? क्या जनता अब वकीलों का आंदोलन आगे बढ़ाएगी? यह बहुत बड़ा सवाल है। तो दोस्तों, EVM के खिलाफ लड़ाई तेज हो चुकी है, लेकिन ताज्जुब की बात तो यह है कि सबसे बड़ा मुद्दा, जो इस समय देश में सबसे बड़ा मुद्दा है, उस मुद्दे पर इंडिया गठबंधन के बड़े-बड़े नेता चुप हैं। ये नेता इस पर बोलने को राजी नहीं हैं। राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, उनसे लगातार कहा जा रहा है कि भाई आप भारत जोड़ो यात्रा में EVM हटाओ यात्रा का स्लोगन क्यों नहीं देते, ये लोग कह रहे हैं। लेकिन अभी तक भारत जोड़ो यात्रा के बैनर में EVM की तस्वीर नहीं छापी गई, जबकि कांग्रेस के नेता लगातार ये कह रहे हैं कि EVM अब हट जानी चाहिए क्योंकि EVM से धांधली होती है। बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया गया, बाकायदा इलेक्शन कमीशन को ज्ञापन दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने क्या जवाब दिया वो भी मैं आपको बताऊंगा। एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में भी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन इस बीच EVM को लेकर बीएसपी सुप्रीमो जी ने जो कहा है वो दोस्तों गौर करने वाला है। दरअसल 15 जनवरी को बीएसपी सुप्रीमो का जन्मदिन था और EVM को लेकर जो ऐलान किया उन्होंने, उसको सुनकर बीजेपी के कहीं ना कहीं पसीने जरूर छूट रहे होंगे, क्योंकि बीजेपी नहीं चाहती कि कोई नेता EVM के खिलाफ बोले। और ऐसे में देश की बड़ी नेता बसपा सुप्रीमो ने जब EVM पर बोला तो बीजेपी के खेमे में बताया जा रहा है हड़कंप है। बीजेपी के लोग परेशान हैं कि Mayawati जी EVM पे ना बोलें, EVM पे चुप रहें।
और दोस्तों एक चीज और आपको बताना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी हो या फिर चुनाव आयोग हो, ये दोनों ही नहीं चाहते हैं कि कोई EVM के खिलाफ जाए, लेकिन Mayawati जी ने खुला ऐलान कर दिया। दोस्तों ऐसा नहीं है कि Mayawati जी ने पहली बार EVM पर ऐसा बोला है। मैं आपको दो बयान, दो वीडियो आपके उनके दिखाऊंगा जहां वो EVM के खिलाफ बोल रही हैं, जहां वो EVM को हटाने की बात कह रही हैं, जहां वो ये कह रही हैं कि EVM से धांधली होती है, जब से EVM आया है हमारा वोट शेयर घटा है। सबसे पहले एक पुराना बयान, उसके बाद नए की बात करेंगे।
बीएसपी का जो जनाधार है वो कोई कम नहीं हो रहा है। मुझे तो लग रहा है EVM में कुछ गड़बड़ी जरूर है। मुझे तो लग रहा है EVM में कुछ गड़बड़ी जरूर।
तो ये बयान 15 जनवरी 2023 का था। ये भी इत्तेफाक से उनके जन्मदिन के मौके पर दिया गया बयान है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि बीएसपी सुप्रीमो अक्सर EVM के खिलाफ हमला बोलती हैं। बड़े-बड़े नेता चुप हैं, लेकिन बीएसपी सुप्रीमो EVM के खिलाफ लड़ाई लड़ रही हैं, वो बोल रही हैं, वो बयान दे रही हैं, बीजेपी को ललकार रही हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि बीएसपी सुप्रीमो ने पहली बार EVM को लेकर हल्ला बोला है, EVM को लेकर आवाज उठाई, ऐसा नहीं है। बार-बार कई मंचों से वो EVM के खिलाफ हल्ला बोल चुके हैं। एक बार फिर से EVM को कटघरे में खड़ा कर दिया। कहा कि जब EVM नहीं थी तब हम जीतते थे, या यूं कहें कि EVM होते हुए हम जीते 2007 में। क्यों जीते? क्योंकि 2007 में इसलिए जीते, पूर्ण बहुमत की सरकार इसलिए बनाई क्योंकि उस समय EVM थी लेकिन धांधली नहीं होती थी। और अब EVM में धांधली हो रही है। कुल मिलाकर वो बीजेपी सरकार को निशाने पर ले रही हैं। वो कह रही हैं कि 2014 में हारे तो EVM वजह है, 2019 में हारे EVM वजह है, 22 में हारे EVM ही वजह है। और कुल मिलाकर अब EVM को तोड़ देना है, फोड़ देना है, हटा देना है। सुनिए बीएसपी सुप्रीमो ने क्या कुछ कहा EVM को लेकर।
यदि ये चुनाव सन 2007 में यूपी विधानसभा के हुए आम चुनाव की तरह फ्री एंड फेयर होता है, जिसमें उस समय EVM में कोई भी धांधली व गड़बड़ी आदि नहीं की गई थी, तो फिर इस बार हमारी पार्टी लोकसभा के आम चुनाव, अ, अकेले ही लड़कर अपना बेहतर रिजल्ट जरूर लाएगी। अब हर चुनाव में EVM में काफी धांधली व बेईमानी आदि हो रही है, ऐसी यह आम धारणा है, जिसकी खास वजह से अब हमारी पार्टी को भी यूपी सहित पूरे देश में काफी कुछ नुकसान हो रहा है।
तो दोस्तों सुना आपने बीएसपी सुप्रीमो ने किस तरीके से साफ तौर पर कह दिया है कि गड़बड़ी है, धांधली होती है EVM से, इसीलिए हम चुनाव हार रहे हैं। अब बड़ा सवाल यह है कि क्या 2024 चुनाव में EVM का इस्तेमाल होगा या फिर बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया जाएगा। इसको लेकर अभी सस्पेंस बना हुआ है। अभी जो राजनीतिक पार्टियां हैं उन्हें इकट्ठा होना पड़ेगा, उन्हें एकजुट होकर इसके खिलाफ लड़ाई लड़नी पड़ेगी। दोस्तों, विडंबना देखिए, जहां पर बसपा सुप्रीमो जैसे सरीखे नेता, बड़े-बड़े नेता EVM को हटाने की बात कह रहे हैं, कह रहे हैं कि EVM से लोकतंत्र को खतरा है, वहीं पर चुनाव आयोग EVM की तरफदारी कर रहा है, कह रहा है EVM से ट्रांसपेरेंट, निष्पक्ष चुनाव होता है, EVM से धांधली नहीं होती है। बसपा सुप्रीमो कह रहे हैं कि EVM से धांधली होती है, EVM में गड़बड़ी है, लेकिन चुनाव आयोग क्या कह रहा है कि EVM से कोई धांधली नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं है, EVM से निष्पक्ष तौर से साफ सुथरे तरीके से चुनाव होता है और EVM को लेकर कोई भी सवाल ना खड़ा करे, EVM दूध की धुली हुई है। तो दोस्तों, अब चुनाव आयोग कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है सत्ताधारी पार्टी का प्रवक्ता बन चुका है। जो बात सत्ताधारी पार्टी को कहनी चाहिए, चुनाव आयोग वो बातें खुद आकर बोल देता है। आपने देखा होगा पिछले दिनों इंडिया गठबंधन के नेताओं ने वो जो ज्ञापन सौंपा था उसका कुछ हुआ नहीं। उस ज्ञापन को लेकर भी चुनाव आयोग ने जो जवाब दिया उसको लेकर इंडिया के लोग संतुष्ट नहीं हैं, इंडिया गठबंधन के तमाम नेता संतुष्ट नहीं हैं। दोस्तों, इंडिया गठबंधन के लोग पत्र सौंप रहे हैं, ज्ञापन दे रहे हैं, लेकिन सड़क पर उतरने को तैयार नहीं हैं। राहुल गांधी जी सड़क पर हैं, भारत न्याय यात्रा चल रही है, लेकिन उनकी यात्रा में भी EVM हटाओ का नारा नहीं दिया जा रहा है। बड़ा सवाल यह है कि जब आप EVM के खिलाफ हो चुके हैं तो फिर वो उस न्याय यात्रा में EVM के खिलाफ हल्ला क्यों नहीं बोला जा रहा है? क्या वो भारत न्याय यात्रा से चुनाव जीत लेंगे? और अगर राहुल गांधी जी भारत न्याय यात्रा से चुनाव जीत रहे हैं तो फिर इंडिया को EVM का मुद्दा उठाने की जरूरत क्यों पड़ी? जब आपको किसी घटना को अंजाम तक नहीं पहुंचाना है तो उसे छेड़ने की जरूरत नहीं थी। अभी भी दोस्तों मैं आपको बताऊं, चुनाव आयोग ने जो जवाब दिया है इंडिया गठबंधन के नेताओं को, उससे इंडिया गठबंधन के नेता संतुष्ट नहीं हैं, बिल्कुल संतुष्ट नहीं है, बिल्कुल मुतमईन नहीं है। इसके बावजूद सारे के सारे नेता चुप हैं। यहां वकील दिल्ली में लाठी खा रहे हैं, गिरफ्तारियां दे रहे हैं, मजाल है कोई नेता उनके धरने में, आंदोलन में पहुंच जाए। ये वकील किसकी लड़ाई लड़ रहे हैं? ये वकील डेमोक्रेसी सेव करने की बात कर रहे हैं। ये वकील कह रहे हैं कि EVM से लोकतंत्र को खतरा है। दोस्तों, वकील से एक बात याद और आई, एडीआर की एक याचिका आई है सुप्रीम कोर्ट में, नवंबर के महीने में सुनवाई होने वाली थी। माना जा रहा है कि अब जनवरी में सुनवाई होगी। प्रशांत भूषण साहब एडीआर की जो याचिका है उसी याचिका को लेकर वो सुप्रीम कोर्ट में बहस करने वाले हैं। वो कह रहे हैं कि EVM हट जाना चाहिए, पूरी दुनिया में EVM को हटा दिया गया है, इसलिए भारत में भी EVM की कोई जरूरत नहीं है।
माना जा रहा है कि ये जो एडीआर की याचिका है इससे कोई हल निकल सकता है। एडीआर की याचिका में एक सिंपल बात कही गई है कि जो वीवीपैट की पर्चियां हैं उन पर्चियों की 100% काउंटिंग हो जानी चाहिए, तब जाकर हमारा जो लोकतंत्र है वो और मजबूत हो पाएगा, हमारे लोकतंत्र की जीत हो पाएगी। बहरहाल बसपा सुप्रीमो ने जिस अंदाज में EVM को हटाने की बात कही है, EVM पर हमला बोला है, क्या लगता है उससे कोई हल निकल पाएगा? तो दोस्तों वाकई अगर EVM को हटाना है, वाकई अगर नेता लोग EVM को हटाने को लेकर सीरियस हैं तो उन्हें एकजुट होना पड़ेगा। अलग-अलग लड़ाई नहीं जीत सकते, सड़कों पर उतरना पड़ेगा। वकील तो सड़क पर हैं लेकिन नेता लोग घर में बैठे हैं। क्या नेताओं के जनता के घर में बैठने से EVM की समस्या का समाधान होगा? दोस्तों इसको लेकर आप क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।